आईना जो कि हम सभी के घर में होता है हम मेंसे ऐसा कोई नहीं होगा जो खुद को बिना आईने में देखी बाहर जाता हो आपको बता दे आईना हमें खुद से रूबरू ही नहीं करवाता बलकि हमारी किस्मत के दरवाजे भी खोलता है जिस तरह से आईना हमारे लिए जरूरी है ठीक उसी प्रकार से वास्तू के नजरिये से भी इसका एक अलग महत्व है वास्तू के जानकारों की माने तो आईना चेहरे की रंगत दिखाने के साथ ही साथ आपकी किस्मत के लिए काफी महत्व रखता है आईने से जुड़ी ये गलतिया अगर आप भी कर रहे हैं तो हो सकता है कि इसी वज़र से आपके स्वास्ते, धन और उन्नत्य में परिशानी आ रही हो बताते चले तो वास्तू शास्त्र में आईने को सकारात्मक, उर्जा और सुखद एहसास का स्त्रोत बताया गया है घर के किसी भी कोने में इसे लगाने पर घर में रहने वाले लोगों को बहुत सारी मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है इसलिए इसका सही दिशा में लगे होना बेहत जरूरी है और आज इस स्पेशल रिपोर्ट के जरिये शीशे से जुड़ी कुछ वास्तूर टिप्स हम आपको बताएंगे जिनें अपना कर आपका जीवन खुशियों से भर जाएगा आपको बता दें घर की इशान कोण में उत्तर या पूर्व की दिशा पर स्थित वास्त बेशिन के उपर दरपन भी लगाएं ये शुब लाबदायक होता है घर के पूर्व और उत्तर दिशा वा इशान कोण में आईना की लगाना फायदमंद होता है और घर में छोटी और संकुचित जगा पर शीशा रखने से चमतकारिक प्रभाव पैदा होते हैं घर में शीशे को ऐसी जगा लगाएं जहां से शीशे में कोई शुब बस्तु प्रतिबिम्बित हो वहीं अगर आप कमरे की दिवार पर आमने सामने दरपन लगाने से घर के सदस्यों में बेचानी और उलजन की समस्य बनी रहती है वास्तु शास्त्र में बताया गया है कि कभी भी शीशे को अपने मन से किसी भी अकार में कटवा कर घर ना लाएं ऐसा करना हानिकारक साबित हो सकता है आप घर की दिवारों पर आइना लगाते वक्त इस बात का ध्यान रखें कि आइना एक तम उपर या बहुत नीचे ना हो ऐसा करने से घर के सदस्यों को सिरदर्द की परिशानी हो सकती है इसके अलावा बिस्तर के ठीक सामने आइना होने से पती-पत्नी के वेवाहिक संबंधों में तनाव पैदा होते हैं इसके कारण पती-पत्नी के बीच किसी तीसरे व्यक्ति का प्रवेश भी हो सकता है तो ये थे कुछ आइने से जुड़े वास्तु टिप्स नेक्स्ट नाइन स्प्रीच्छल से आर्तिक रिपोर्ट